तो कैसे हैं आप? आशा करता हूँ आप लोग अच्छे होंगे। यहाँ पर जो आप सेटअप बॉक्स देख रहे हैं, इसमें एक छोटा सा प्रॉब्लम आ रहा है। इसमें ये प्रॉब्लम आ रहा है कि कुछ चैनल चल रहे हैं और कुछ चैनल नहीं चल रहे हैं। अब जो चैनल चल रहे हैं और जो नहीं चल रहे हैं वो किस वजह से होता है, मैं आपको थोड़ा सा डिटेल से बताऊंगा। यहाँ पर सबसे पहले मैं सेटअप बॉक्स को ओपन करता हूँ और उसके बाद मैं आपको डिटेल से बताता हूँ, ताकि आप लोगों के साथ भी जब भी ये प्रॉब्लम आता है तो आसानी से आप उसको सॉल्व घर पे भी कर सकते हैं। यहाँ पर सीखेंगे तो अच्छी तरीके से आप रिपेयर कर पाएंगे। मैं हमेशा वीडियो जिस तरीके से बनाता हूँ कि आप लोग आसानी से समझ सकें और ख़ुद भी रिपेयर करने का पूरा पूरा कोशिश करें। सबसे पहले मैं यहाँ पर धूल साफ कर लेता हूँ थोड़ा सा। देखिए इस तरीके से धूल वगैरह लगी है। धूल साफ करने से आपको आसानी से कंपोनेंट भी दिख जाएंगे और आसानी से पता भी चल पाएगा। फ्री डिश के सेटअप बॉक्स में दो प्रकार के चैनल आते हैं, एक हॉरिजॉन्टल होता है और एक वर्टिकल। आपने कभी कभी स्कैन करते समय देखा होगा एच एंड we करके लिखा हुआ आता है ऊपर स्कैनिंग के टाइम पे, तो बस वही एच एंड we horizontal और वर्टिकल के चैनल्स होते हैं। यहाँ पर अगर हॉरिजॉन्टल या फिर वर्टिकल कोई भी सेक्शन प्रॉब्लम करे तो वहाँ पर हॉरिजॉन्टल के चैनल वर्क नहीं करते या फिर वर्टिकल के चैनल वर्क नहीं करते, यानी कि एच के चैनल सारे चलेंगे और वी के सारे चैनल नहीं चल पाएंगे। इसमें देखिए सबसे पहले आपने यहाँ पर वोल्टेज चेक करना है, पर आपको 12 और 24 वोल्ट मिल रहा है। आपने सबसे पहले 12, 24 और 3.3 वोल्ट को चेक करना है। अगर आपका हॉरिजॉन्टल या फिर वर्टिकल कोई भी सेक्शन वर्क नहीं करता है तो आपने यहाँ पर 12, 24 वोल्ट को चेक करना है। 24 की जगह कभी कभी 22 भी आता है, वो भी चलेगा, कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन बहुत कम वोल्टेज उसमें नहीं होनी चाहिए। यहाँ पर देखिए सेटॉक्स हमारा ऑन हो चुका है। वेट करते हैं ऑन होने का। देखिए ये देखिए, दरअसल डिस्प्ले भी पे भी थोड़ा सा यहाँ दिक्कत आ रहा है। एक सेकंड मैं देखता हूँ। यहाँ पर हाँ डिस्प्ले में भी आधे आधे यहाँ पर अक्षर लिखे हुए आ रहे हैं, तो डिस्प्ले का अलग फॉल्ट है, इसको हम छोड़ देंगे। हम सिर्फ यहाँ पर आ, अपने फॉल्ट पे बात करेंगे। देखिए 200 पे सेट कर लिया है। अब मैं इसको ग्राउंड कर लूँगा, ब्लैक प्रोब को ग्राउंड कर लेता हूँ और रेड प्रोब को 12 और 24 वोल्ट के पॉइंट पे लगाऊंगा। देखिए यहाँ पर, यहाँ से देखिए, यहाँ से तीसरे नंबर का पॉइंट हमारा 12 वोल्ट का होता है, उसे हमने चेक करना है। आप सामने देख सकते हैं 12 वोल्ट पे 16 वोल्ट आ रहा है, नो प्रॉब्लम। यहाँ पर 17 वोल्ट भी दिखाता है, इससे कोई भी दिक्कत नहीं होने वाली। बस इतना हमें मिलना चाहिए। अगर आपको यहाँ पर बहुत कम वोल्ट जैसे कि 6 7 8 वोल्ट करीब मिल रहा है तो तब आपने यहाँ पर गौर करना होगा। वहाँ पर अगर इतना कम, अगर बहुत कम वोल्ट मिले तो इसके कैपेसिटर आपने चेक करने होंगे। इस पर मैं एक डिटेल वीडियो बना चुका हूँ, अगर आपको नहीं पता है तो मैं अभी आपको बता दूंगा कैसे आपने ट्रैक करने हैं। उन उन कैपेसिटर को चेंज करके देख लेना। अगर वोल्ट कम आए तो यहाँ पर प्रॉपरली वोल्ट आ रहा है, कोई बात नहीं, हम 24 वोल्ट वाले पॉइंट में चेक करेंगे। यहाँ पर 22 आ रहा है, कोई दिक्कत नहीं है। यहाँ पर 20 तक भी, 21 तक भी चलता है, नो प्रॉब्लम। वोल्टेज हमारे बिल्कुल सही है। तो ये फॉल्ट है तो कहाँ से है, आपको मैं दिखाता हूँ।
इसको ग्राउंड करते हैं और जो एलएनबी वाला जो कनेक्टर है उस पर हम इसको लगाएंगे। देखिए यहाँ पर कितना वोल्टेज आ रहा है, सो, सोलह वोल्टेज आ रहा है। तो यहाँ पर ये जो है अलग अलग चैनल्स पे अलग अलग वोल्टेज आपको यहाँ पर मिलता है, यानी कि हॉरिजॉन्टल और वर्टिकल में अलग अलग वोल्टेज यहाँ पर मिलता है। एक चीज़ मैं आपको बताना चाहूँगा, अगर कभी भी जो चैनल का प्रॉब्लम आ रहा है, अगर वोल्टेज सही है तो ठीक है, नहीं है तो काम आपने करना है। यहाँ पर जो आपको मैं एक चीज़ दिखाऊंगा, सबसे पहले मैं आपको वो चीज़ फोकस करवाऊँ। ये देखिए, जब मैं इस सेक्शन को देख रहा था फॉल्ट मेरे पकड़ में आ गया है। देख सकते हैं यहाँ पर कैपेसिटर, कैपेसिटर यहाँ पर फट के देखिए यहाँ पर एक टुकड़ा इधर गिरा हुआ है, ये देखिएगा। इस कैपेसिटर के फटने की वजह से यहाँ पर ये प्रॉब्लम आया है। देखिए ये कैपेसिटर यहाँ पर फटा हुआ है। तो यहाँ पर यही सेक्शन आपका होता है जो ये चैनल्स को डिस्टर्ब करता है। यही सेक्शन यहाँ पर जो भी आप देख रहे हैं, ये कैपेसिटर है, ये ट्रांजिस्टर्स हैं, डायोड्स हैं और ये कैपेसिटर, ट्रांजिस्टर एंड डायोड। बस यही जो सेक्शन है आपका, ये चैनल्स को डिस्टर्ब करता है। अगर कुछ चैनल आ रहे हैं, कुछ नहीं आ रहे हैं, तो यहाँ पर क्या होता है, कभी-कभी ये ट्रांजिस्टर्स हमारे शॉर्ट हो जाते हैं, कभी-कभी हमारे डायोड भी खराब हो जाते हैं, वीक पड़ जाते हैं डायोड, और कभी-कभी हमारे कैपेसिटर वीक पड़ जाते हैं या फिर कैपेसिटर यहाँ पर फट जाते हैं, जैसे कि यहाँ पर फटा हुआ है। तो ये कैपेसिटर फटने की वजह से यहाँ पर प्रॉपर वोल्टेज नहीं बन रही है, ये लोड को नहीं उठा पा रहा है। लोड नहीं उठाएगा तो वोल्टेज नहीं बनेगा, और वोल्टेज नहीं बनेगी तो होगा क्या, यहाँ पर प्रॉपर चैनल्स नहीं आ पाएंगे, क्योंकि स्कैन करने के लिए उसे प्रॉपर वोल्टेज चाहिए होती है। आ, मैं आपको इस तरफ का भी बता देता हूँ, यहाँ पर प्रॉपर वोल्टेज ना बने तो आपने कैपेसिटर को कैसे ट्रैक करके चेंज करना है। एग्जाम्पल के लिए आ, ये सप्लाई है यहाँ पर लगी हुई है, मैं आपको दिखाता हूँ। इस तरीके से सप्लाई लगी हुई है, सेम सप्लाई है, ठीक है। यहाँ पर 12 और 24 वोल्ट वाले पॉइंट में आप देखिएगा, ये 12 का है, ये 24 का है। एक दो तीन, तीसरा नंबर और चौथा नंबर, तीसरे और चौथे नंबर में हमारा यहाँ पर इसको ट्रैक करना है, यानी कि एक दो तीन, ये तीसरे नंबर पे आपने जो भी कैपेसिटर लगा है उसे चेंज कर लेना है। उस ट्रैक को आप फॉलो कीजिए। यहाँ पर, यहाँ से यहाँ तक एक डायोड है, यानी कि हमें दूसरी जगह फॉलो करना होगा, यानी कि तीसरा पॉइंट ये है, तो यहाँ हमारा आ, कोई भी कैपेसिटर नहीं है, ये ट्रैक दूसरी तरफ से जा रहा है, और यहाँ पर इसके जस्ट पीछे जो भी कैपेसिटर लगा है उसे हमने चेंज कर लेना है, यानी कि ये वाला कैपेसिटर लगा हुआ है, नीला वाला कैपेसिटर लगा है, जिसका वैल्यू है हमारा आ, कितना है, 25 वोल्ट 220 माइक्रोफैरेड का। ये कैपेसिटर आपने चेंज कर लेना है अगर आपको 12 वोल्ट कम लग रहा है तो, या फिर ये वोल्टेज लोड पर कम आ रहा है तो आपने एक कैपेसिटर चेंज करके देख लेना है।
अगर आपको 24 वोल्ट बहुत कम मिल रहा है, यानी कि 18, 17, 16, 15 करीब मिल रहा है, तो चौथे नंबर पे ये जो चौथे नंबर का पिन है 24 वोल्ट का है, यहाँ पर एक कैपेसिटर लगा हुआ है, उसे आपने चेंज कर लेना है, यानी कि जे वाला कैपेसिटर इसे आपने चेंज कर लेना है, यानी कि ये 25 वोल्ट 220 माइक्रोफैरेड यहाँ पर वो भी सेम ही है, तो उसको आपने चेंज कर लेना है। ये दो कैपेसिटर जो है आपके वोल्टेज को परेशान करते हैं, मतलब प्रॉपरली वोल्टेज नहीं बना पाते हैं वीक होने के बाद, ठीक है, वीक होने के बाद। अब आपने 3.3 वाले वोल्टेज को भी चेक करके जरूर देखना है, क्योंकि उसका काम भी मेन चैनल्स को लाना और वीक सिग्नल नो सिग्नल की प्रॉब्लम्स को सही करने का। यहाँ पर देखिए 2.8 यहाँ पर वोल्ट बता रहा है। अभी हमने करना क्या है, जो यहाँ 3.3 वोल्ट बन रही है ये इस डायोड से होते हुए आती है, इस डायोड पे आपने यहाँ पर चेक करना है। यहाँ पर 2.8 बता रहा है, इधर देखिएगा इधर 3.8 बता रहा है। एक काम हम करते हैं, इस कनेक्टर को निकालते हैं और विदाउट लोड में चेक करते हैं। अभी लोड को हटा के चेक करना है अभी कितना बन रहा है। एक ग्राउंड यहाँ से ले लेंगे। अब हम अब हम यहाँ पर चेक करेंगे तो यहाँ पर देखिए कैपेसिटर वीक है, इसका मतलब ये कैपेसिटर भी हमारा वीक है जो 3.3 वोल्ट पे लगा हुआ है। उस कैपेसिटर को भी हमने चेंज कर लेना है। बिना लोड में वो कितना वोल्टेज बता रहा है, देखिए बिना लोड में वो बता रहा है हमारा 4.6 वोल्ट। देखिए बिना लोड में जैसे हम इसको लोड देते हैं, यानी कि कार्ड को इसके साथ कनेक्ट करते हैं, तो यहाँ पर वोल्टेज हमारा देखिए ड्रॉप कर दे रहा है 2.8 या फिर 3.0। वैसे 3.0 भी चैनल आ जाते हैं, लेकिन हम करेंगे क्या, यहाँ पर कैपेसिटर को चेंज कर लेंगे। जो 3.3 वोल्ट पे जो कैपेसिटर होता है वो ये वाला होता है, ये वाला कैपेसिटर, इसको हम चेंज कर देंगे। सप्लाई का को इस तरीके से रखा है और यहाँ से एक दो तीन चार, चार नंबर का कैपेसिटर है वो हमारा 3.3 वोल्ट का होता है, मतलब उस वोल्ट को मैनेज करता है। अगर आप इस कैपेसिटर को चेंज नहीं भी करते हैं तो एक काम कर दीजिएगा, ये जो 3.3 वोल्ट में यहाँ पर ये तार है ना, इसको कट करके आप इस डायोड के इस तरफ लगा लीजिएगा। मैं आपको दिखाता हूँ, यहाँ पर यहाँ पर वोल्टेज कितना बन रहा है, 2.9 बन रहा है, और इस डायोड के इस तरफ को वोल्टेज कितना बन रहा है, 3.9 करीब बन रहा है। फिर भी ये हमारे कार्ड को चला लेता है, नो प्रॉब्लम। अगर आपके पास कोई भी ऐसी सुविधा नहीं है तो इस वायर को काट के इस, इस डायोड के इस तरफ को लगा लीजिएगा। इस तरफ को आपको वोल्टेज दिखाऊं तो यहाँ पर 3.9 बन रहा है और इस तरफ को ये कितना बन रहा है, 2.9 बन रहा है, मतलब एक वोल्ट का अंतर है। यहाँ पर आप लगा सकते हैं, ये भी काम कर जाता है। लेकिन आपको रिकमेंड करूंगा कि यहाँ पर उस कैपेसिटर को चेंज कर दें तो आपका काम और आसान हो जाएगा। ये कैपेसिटर ये वाला देखिए, सबसे लास्ट में ये वाला कैपेसिटर देखिए यहाँ पर, यानी कि ये कॉइल के जस्ट पास वाला कैपेसिटर ट्रैक करके देखेंगे तो ये कैपेसिटर इस पे लगा हुआ है। अब मैं दो चीज चेंज करूंगा, इस कार्ड पे इस कैपेसिटर को चेंज करूंगा जो कि फटा हुआ है, और इस पे यहाँ पर इसको चेंज करूंगा। अगर इस कैपेसिटर को चेंज करने से वोल्टेज सही आ जाता है तो अच्छी बात है, नहीं आता फिर हम इसको भी चेंज करेंगे। आ, ये जो कैपेसिटर फटा है इसका जो वैल्यू है ये है हमारा 10 वोल्ट 470 माइक्रोफैरेड का। चलिए जल्दी से चेंज करते हैं।
यहाँ पर जो कैपेसिटर लगना है आपका, मैं आपको प्लस माइनस का बता देता हूँ, ठीक है, इसलिए मैं इस वीडियो को यहाँ पर फास्ट फॉरवर्ड नहीं करूँगा। ये डिजाइन वाला जो एरिया है वो नेगेटिव का है और एक कैपेसिटर का नेगेटिव यहाँ पर लिखा हुआ है, इस लेग के पास में ये नेगेटिव है, उसको और डिजाइन वाले एरिया को बिल्कुल एक साथ इस तरीके से रखना है, ठीक है, नेगेटिव है इसलिए यहाँ पर ये मैंने पाउच नहीं किया। चलिए फास्ट फॉरवर्ड करता हूँ। यहाँ पर एक काम हो चुका है। अब मैं यहाँ पर इसको ऑन करके इसकी वोल्टेज में चेक करूँगा। चलिए अब कितनी वोल्टेज बन रही है अब हम देखेंगे। अगर वोल्टेज वोल्टेज तो सही है, बस 3.3 वोल्ट का थोड़ा प्रॉब्लम इसमें आ रहा था, वो हम वो उसे भी चेक कर लेंगे। बाकी कैपेसिटर हमने चेंज कर लिया है। अब हम यहाँ पर इस बॉक्स को ऑटो स्कैन करेंगे, सारे चैनल डिलीट करके ऑटो स्कैन करेंगे, तब जाके हमारे new channel ऐड होंगे, हॉरिजॉन्टल और वर्टिकल। 2.9 अभी ये यहाँ पर सॉल्व नहीं हुआ है। अब मैं इस कैपेसिटर को भी इसके चेंज कर लूँगा। चलिए जल्दी से इस कैपेसिटर को चेंज करके आपको वोल्टेज चेक करवाता हूँ। यहाँ पर मैंने इस कैपेसिटर को चेंज किया, इस कैपेसिटर के चेंज करने के बाद भी ये प्रॉब्लम का सॉल्यूशन नहीं हुआ। तो उसके बाद यहाँ पर एक तिरपन निन्यानवे नंबर की I N तिरपन निन्यानवे डायोड लगी होती है, जो कि डेढ़ एम्पियर की होती है, वो काफ़ी हीट हो रही थी। उसके बाद जब मैंने उसे चेंज किया तो उसके बाद ये प्रॉब्लम का सोल्यूशन आसानी से हो चुका है। एक बार मैं आपको इसका वोल्टेज में दिखाना चाहूँगा। वैसे इस पर मैंने वीडियो बनाया है ऑलरेडी, फिर भी मैं आपको यहाँ पर क्लियर बता दूँ कि ये जो है वोल्टेज जो ड्रॉप हो रहा था वो इसी वजह से हो रहा था। कैपेसिटर तो ठीक था, लेकिन कभी-कभी डायोड के वीक हो जाने की वजह से ये प्रॉब्लम प्रॉब्लम का जो है आना हो जाता है। अब यहाँ पर मैं आपको 3.3 चेक करवाता हूँ। देखिए वैसे 3.1 ही आ रही है, लेकिन काफ़ी यहाँ पर वोल्टेज में सुधार आ चुका है। अगर यहाँ पर मैं दूसरी डायोड को भी चेक कर चेंज कर लेता हूँ तो यहाँ पर वोल्टेज हमारी प्रॉपर 3.3 आ जाएगी। यानी कि दो जो डायोड है और किन किन को हमने चेंज करना है मैं आपको एक बार क्लियर बता देता हूँ। मैं आपको गाइड कर देता हूँ, बाद में मैं इसे चेंज कर लूँगा। एक ये वाली है, ये तिरपन, ये भी काफ़ी हीट हो रही है। एक ये तिरपन निन्यानवे है, ये वाली थोड़ी सी मोटी वाली है, इस कनेक्टर के एक दो तीसरे वाली, और ये सबसे बड़ी वाली, ये हमारी जो पाँच वोल्ट को बना रही है, एक ये वाली, एक ये वाली और एक सबसे लास्ट वाली। आप ध्यान से देखिएगा, एक ये डायोड है जिसे मैंने अभी चेंज कर दिया, जिसकी वजह से वोल्टेज काफ़ी हद तक बढ़ चुकी है। 2.8 से 3.1 तक लगभग बन चुकी है। और यहाँ पर एक ये डायोड है और एक ये डायोड है। अगर आपका, मैं आपको फिर से बता दूं, अगर आपको आपके पास कंपोनेंट्स नहीं है, आप चेंज नहीं करना चाहते हैं, तो ये डायोड भी आपके पास नहीं है, तो आप एक काम करें, इस डायोड के ये जो वायर है 3.3 वाली वायर है, इस डायोड के इस तरफ आप लगा लीजिए, आपको यहाँ पर ये जो प्रॉब्लम है उसका सॉल्यूशन मिल जाएगा। एक शॉर्ट ट्रिक से बता रहा हूँ, बाकी आपको मैंने बता दिया है, ये डायोड, ये डायोड और ये डायोड आप चेंज कर लें, आपका प्रॉब्लम का सॉल्यूशन आसानी से हो जाएगा। बाकी हॉरिजॉन्टल और वर्टिकल का यहाँ पर मैंने आपको बता दिया, वो कैपेसिटर चेंज, यानी कि इस वीडियो में दो प्रॉब्लम्स का सॉल्यूशन आपको बता दिया, एक 3.3 वोल्ट का और एक आपको एक चैनल, एक तरफ के चैनल आ रहे हैं और एक तरफ के नहीं आ रहे, उनका सॉल्यूशन भी दे दिया है। ये जो सेक्शन आपको फिर से दोहरा दूँ, ये जो सेक्शन है इनमें जितने भी कंपोनेंट लगे हुए हैं उनके खराब हो जाने की वजह से, शॉर्ट हो जाने की वजह से हॉरिजॉन्टल या वर्टिकल में प्रॉब्लम आता है। तो चलिए इस वीडियो को यहाँ पे एंड करते हैं। वीडियो को लाइक और शेयर करना ना भूलें। और मेरी बहुत सारी वीडियो जो free dish पे बनी है उनको देख के आप आसानी से ये काम सीख सकते हैं। Thank you so much.